क्या हाल है दोस्तों, मैं हूँ विकास तोमर, आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे EPFO 2020 जो कि संभावित है 4 अक्टूबर 2020 को। उसका PAID GROUP जो है हमने यहाँ पर चालू कर दिया है, ठीक है। प्रीलिम्स जो एग्ज़ाम है EPFO का इन्फोर्समेंट ऑफिसर के लिए, ध्यान रखिएगा इन्फोर्समेंट ऑफिसर के लिए एग्ज़ाम है, उसके लिए PAID GROUP 2 15 मई आज से स्टार्ट हो गया है, 30 सितंबर तक का है। लेकिन ग्रुप तब ख़त्म नहीं होता, जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाएगा तब तक आप लोग के साथ हम पूरी तरीके से जुड़े रहते हैं, ठीक। ये स्ट्रेटजी वीडियो है EPFO PAID GROUP के लिए, जिन लोगों ने भी ज्वाइन अभी तक कर चुके हैं आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे हम लोग समझेंगे पहला कि सिलेबस क्या है, दूसरा कि टेस्ट सीरीज से रिलेटेड समझेंगे, तीसरा ये है कि कैसे कैसे जो है हम लोग पढ़ाई करेंगे, स्टडी कैसे करेंगे रोज़, और चौथा ये है कि सिलेबस में जो 9 पॉइंट दे रखे हैं उनमें कैसे क्या-क्या पढ़ना है। हमें यहाँ पे ये नहीं करना है कि पूरी पूरी बुक, पूरी पूरी मतलब लोग जो है इस तरीके से पढ़ा रहे हैं कि जैसे कि आउट ऑफ द वर्ल्ड जितना भी है सब कुछ पढ़ा दो, ऐसा नहीं है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के से रिलेटेड एनालिसिस वीडियो हमारा दिया हुआ है, उसके बाद भी ऑलरेडी कितने क्वेश्चन आए फिर 2017 वाले पेपर में, एनफोर्समेंट ऑफिसर वाला जो था, उसके अलावा EPFO का, CBRT, इन सबको मिलाकर क्या-क्या पैटर्न है इन EPFO वाले एग्ज़ाम का, सब कुछ मैं एक उसका अलग से वीडियो ले आऊँगा, वो वाला भी जरूर देख लीजिए ताकि एक आपको जो है दिशा मिल जाएगी, ठीक है। तो 9 पॉइंट हैं यहाँ पे, कौन-कौन हमारे एजुकेटर जो है जुड़े रहेंगे वो भी यहाँ पे बताया गया है। 9 पॉइंट आप लोगों ने सिलेबस देख ही लिया होगा। जनरल इंग्लिश जो है उसके लिए अजीत सर करेंगे, और आपका फ्रीडम स्ट्रगल जो दे रखा, फ्रीडम स्ट्रगल दे रखा है नाम यहाँ पे, मॉडर्न हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री ऐसे नहीं दे रखा, फिर इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल पूरा पूरा लिख रखा है। तो इसका मतलब ये होता है कि अठारह सौ सत्तावन क्यों हुआ से लेके, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन क्यों हुआ से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस जब तक हम आज़ाद नहीं हो गए ब्रिटिश के चंगुल से, तब तक का है पूरा पूरा ये विकास, यानी कि मैं देखूँगा, ठीक। आपका current event development issues Ajit sir और मैं देखूँगा, और आपका इंडियन पॉलिटी इकोनॉमी, ठीक है, और जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। इसमें देखिए बहुत लोग जो है तमाम पूरी पूरी बुक पढ़ा रहे हैं, टी एस ग्रेवाल नाम से एक बुक आती है, वो पूरी पूरी पढ़ा दे रहे हैं, उसकी ज़रूरत ही नहीं है। ये लोग वो लोग हैं जिन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे नहीं, या फिर हवा बना के बच्चों को अपनी तरफ ल्योर करके बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, बहुत कठिन, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे आप और उसके बाद दिमाग लगाओगे कि EPFO जनरल वालों के लिए है, ये कोई कॉमर्स बैकग्राउंड उनके लिए नहीं है पेपर, ठीक है ना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या रेलेवेंस है, उसी हिसाब से यहाँ पे नोट्स मिलेंगे बिल्कुल रिफाइंड, ठीक। ये हो इंडस्ट्रियल रिलेशन और लेबर लॉ हो, इनके नोट्स और जो है सारा गाइडेंस बाइलिंगुअल होगा। एक तो पहली बात आपको बता दूं, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही होगा, बिल्कुल रेलेवेंट हो गया और कंसाइज होगा। ये नहीं है कि कॉपी पेस्ट पूरा करा हुआ पूरी पूरी बुक, नहीं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक। इसके बाद जो है ये भी इंडस्ट्रियल रिलेशन, लेबर लॉ मेरा मेरे द्वारा क्या कराया जाएगा आपको पूरा, जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स भी, ठीक है। जनरल साइंस में आकाश सर रहेंगे, विकास और अजीत सर रहेंगे। कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए अजीत सर, आकाश सर रहेंगे, ठीक है। जनरल मेंटल एबिलिटी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे यहाँ आकाश सर और जनरल मेंटल एबिलिटी वाला तो मैं भी करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आकाश सर इसके मास्टर हैं, ठीक। सोशल सिक्योरिटी, हाँ ये भी मैं कराऊंगा बिल्कुल। यहाँ पे हम लोगों ने अपना सिलेबस देख लिया, कौन उससे जो है रिस्पॉन्सिबल एजुकेटर, और ए टू जेड चीज़ें यहाँ से जो है डाउट आपका क्लियर किए जाएंगे सारे। कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज होती है हमारी, ठीक, कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज होती है, जिसमें यह है कि कभी भी आपको जो है कोई दिक्कत है पढ़ते समय, कोई किसी भी तरीके की एजुकेशन संबंधित, तुरंत उसका जो है हम लोग यहाँ पे समाधान करते हैं विधिवत तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, पहला पार्ट खत्म हो गया सिलेबस का, दूसरा पार्ट पे आ गए हैं कि टेस्ट सीरीज प्लान किस तरीके से किया गया है। तो मैं आपको बता दूं, मोटा माटी जो लेआउट है वो ये है कि नौ तो हो गया सेक्शनल टेस्ट, ठीक, पहली चीज़ नौ हो गया सेक्शनल टेस्ट, यानी कि नौ पॉइंट है, उनसे पचास पचास क्वेश्चन के एक एक जो है सेक्शनल टेस्ट, यानी कि टोटल नौ सेक्शनल टेस्ट हो गए। फिर फुल लेंथ टेस्ट आपको कितने मिलेंगे? फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे आपको दस फुल लेंथ। यहाँ पे क्वेश्चन कितने हैं? एक सौ बीस होते हैं, जिसमें बीस जनरल इंग्लिश के ही सिर्फ होते हैं, बाकी जो है सौ क्वेश्चन का ब्रेकअप होता है। इसके अलावा देखते जाइए, ठीक, देखो टेस्ट जो पढ़ाई है वो तो सही है, स्टडी आपने करी वो बढ़िया है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन आपने गेन की उसको नॉलेज बनाने के लिए और उसका टेस्ट नहीं लिया जो अल्टीमेटली होना है चार अक्टूबर को, तो फिर क्या फ़ायदा है। इसीलिए देखिए नौ सेक्शनल टेस्ट, दस फुल टेस्ट और एडिशनल वीकली टेस्ट, ये इंग्लिश के दो होंगे हर आठ तारीख किसी भी मंथ के, ठीक है, और बाईस तारीख इंग्लिश का टेस्ट होगा हर आठ और बाईस तारीख को, और जनरल मेंटल एबिलिटी और क्वांट का टेस्ट होगा हर पंद्रह और उनतीसवीं तारीख को हर मंथ के। तो इस तरीके से दो इसके ये हो गए मंथ में, ठीक, जनरल मेंटल एबिलिटी क्वांट के भी दो दो टेस्ट हो गए वीकली, और उसके अलावा जो फुल लेंथ दस टेस्ट है वो तो है ही है, नाइन सेक्शनल टेस्ट है वो है, और इसके अलावा समझ लीजिए कि टॉप जो एम सी क्यूज़ होंगे, क्वेश्चंस होंगे, वो आपके हिस्ट्री के हो गए, आपका जो है पॉलिटी, इकोनॉमी, जनरल मेंटल एबिलिटी, ये सब आपको एम सी क्यू सॉल्व करने के लिए अलग से दिए जाएंगे, ताकि आप लोग अपनी प्रैक्टिस भी तो करते रहो, देखो तो कि मिस्टेक कहाँ हो रही है। और इन सभी टेस्ट का एक्सप्लेनेशन वीडियो मिलेगा आपको यूट्यूब पर, और इसके अलावा जो है डेली।
डेली आपको जो है EPFO से संबंधित जितने भी नाइन पॉइंट हैं उसके जो है वीडियो आपको मिलेगा दस एमसीक्यू का डेली मिलेगा हमारे YouTube channel study for civil services पे। तो देखिए यहाँ पे देखिए शेड्यूल में आपको बता दे रहा हूँ कैसे कैसे है आपका। देखिए इंग्लिश का 26 मई, ठीक, फ्रीडम स्ट्रगल का 2 जून, ठीक है, ये पीडीएफ मिल जाएगी आपको अपने ग्रुप पे अभी, ठीक है। और करंट अफेयर का 9 जून को है, पॉलिटी इकोनॉमी मैं बोलता जा रहा हूँ 16 जून। ये गैप जो है ये टेस्ट में गैप नहीं है, जनरल ये आपका जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स है 25 जून, international industrial relation and labour laws आपका 2 जुलाई, साइंस एंड कंप्यूटर 8 जुलाई, जनरल मेंटल एबिलिटी क्वांट आपकी 15 जुलाई को होगा और सोशल सिक्योरिटी का 25 जुलाई को होगा, ठीक है। अब सोशल सिक्योरिटी में जैसे आप लोग बताए बताए तो थोड़ा सा गवर्नमेंट स्कीम्स पूछता है, पिछली बार पूछा था गवर्नमेंट स्कीम कौन सी, स्टैंड अप इंडिया 2017 में उस समय वो ज़्यादा चल रही stand up India, startup India, ठीक। अटल, एक शायद अटल पेंशन योजना भी पूछी गई थी, देख रहे हो आप, सारी जो है स्कीम वहाँ पूछ ली गई थी। अभी इधर बहुत हाल फिलहाल में बहुत सारी स्कीम आ गई है, उस पर पूरा अलग से फोकस किया जाएगा, करंट अफेयर और उन सब में मिलता ही है ये, ठीक। फिर दस, दस जो फुल लेंथ टेस्ट है 120 क्वेश्चन वाले, वो एक अगस्त आठ अगस्त, इसमें सारे कंबाइंड होंगे, मिक्स होंगे, ये सेक्शनल खत्म है अब। पंद्रह अगस्त, बाईस अगस्त, उनतीस अगस्त, तीन सितंबर, आठ सितंबर, चौदह सितंबर, उन्नीस सितंबर, बाईस सितंबर को होगा, ठीक। तीस तारीख तक पूरा वो रहेगा। चार अक्टूबर तक आपके साथ हम लोग रहेंगे। कैसे एग्जाम से एक दिन पहले और एग्जाम के होने तक भी पूरा गाइडेंस हम लोग का आपके साथ रहेगा। तो आपको टेस्ट वाले सब समझ में आ गया ना, sectional full length test, weekly test, English के दो, जनरल मेंटल एबिलिटी के दो, उसके अलावा जो है खुद के प्रैक्टिस करने के लिए बहुत सारे हज़ारों एमसीक्यूज और इन सभी का text explanation video on YouTube. अब थर्ड वाले पार्ट पे आ जाते हैं अपने कि आपको स्टडी प्लान, अब लोग कहते हैं कि डेली सर स्टडी प्लान बता दीजिए। Daily daily one size fit all वाली स्ट्रेटजी नहीं चलती है, लेकिन फिर भी बीच का रास्ता हम लोग निकालते हैं गौतम बुद्ध जी की तरह। मिडिल पाथ क्या है कि स्टडी प्लान आपका पहले पहला जो फेज है वो है टिल जुलाई तक, जब तक आपके जो है सेक्शनल टेस्ट चलेंगे हमारे, ठीक। तो इसमें क्या है कि आपको जो है छः घंटे देने हैं, छः घंटे कम से कम देने, at least you have to give six hours a day, ठीक, to study for the EPFO examination exclusively, ठीक है। कम से कम रोज जो है आपको क्या करना होगा, चार घंटे जो भी नेक्स्ट टेस्ट है। अब जैसे आठ तारीख को यहाँ पे कौन सा टेस्ट था, ये इंग्लिश का टेस्ट था 26 मई को, ठीक। तो आपको जो है इंग्लिश पे पूरा चालू कर देना, इंग्लिश का मटेरियल आपको मिल जाएगा पूरा, ठीक। तो आपको अब आप क्या करना है यहाँ पे कि आप इंग्लिश का जो है नेक्स्ट टेस्ट के लिए जो है तैयारी करिए, रोज चार घंटे उसको कर लीजिए। और ये जो दो चीज़ें हैं कॉमन, ये आपको रोज़ करनी करनी है अभी से लेके एग्जाम जिस तक हो नहीं जाता, क्योंकि ये बिल्कुल सॉलिड मार्क्स लेके आपके लिए आ सकते हैं। और इनका जो है कुल मिला के, कुल मिला के आपको बताऊं, ये दो चीज़ें रोज़ ही करनी है आपको, दो घंटे, एक घंटा आपको करंट अफेयर और जनरल इंग्लिश, ठीक, दोनों मिलाकर, ठीक, और एक घंटा आपको जनरल मेंटल एबिलिटी क्वांट। मैं बताऊं आपको कैसे क्यों इनकी इंपॉर्टेंस है। जनरल इंग्लिश में आते हैं बीस क्वेश्चन, जनरल मेंटल एबिलिटी और क्वांट में आते हैं पंद्रह क्वेश्चन, कितने हो गए पैंतीस। और करंट अफेयर में भी पाँच और छः अगर आप देखें, थोड़ा सा पिछली बार मिक्स थे पॉलिटी और इकोनॉमी से रिलेटेड करंट अफेयर के क्वेश्चंस, तो अगर आप पाँच या छः मान लो, एक्सक्लूसिव क्वेश्चन दो ही थे, एक, एक स्पोर्ट्स से रिलेटेड था और दूसरा आपका किससे रिलेटेड था, दूसरा था आपका इसरो से रिलेटेड, ठीक है। इसकी पूरी एनालिसिस मैं दूंगा आपको, डोंट वरी। तो आपका जो है कितने क्वेश्चन हो गए, इकतालीस, इकतालीस, चालीस, इकतालीस क्वेश्चन यहीं से हैं, तो इनको तो डेली करना है आप लोगों को, ठीक है। डेली आप लोग को यहाँ पे इसके लिए साथ चलते रहना है। अब देखिए जुलाई के बाद से जब फुल लेंथ टेस्ट चालू हो जाएंगे तब जो है आप लोग को अपना माइलेज बढ़ाना पड़ेगा। माइलेज का मतलब यहाँ पे ये कि एटलीस्ट आठ घंटे आपको रोज देने पड़ेंगे जब उससे फुल लेंथ टेस्ट चालू होने हैं उससे पहले। अब 25 जुलाई को है आखिरी टेस्ट, अब एक अगस्त को जो है पहला टेस्ट है फुल लेंथ टेस्ट, तो बीच में जो सही आपको ये चालू कर देना है आठ आवर डेली रिवीजन। अब अब तो रिवीजन करना है, सेक्शनल टेस्ट तो हो चुके हैं। टेस्ट ऐसे देना कि बिल्कुल एग्जाम दे रहे हो, समझ लो मेरी बात। The more you sweat in practice the less you bleed in war, ध्यान रखना इस चीज को। तो ऐसे टेस्ट को देना कि एग्जाम चल रहा है तभी होगा। फिर उसके बाद जब फुल लेंथ टेस्ट की बारी आएगी तो रिवीजन कर लीजिए अच्छे से। और रिवीजन के लिए डेली का जो ब्रेकअप है वो आपको अपना स्टडी के लिए कैसे करना है, छः आवर आपको सब्जेक्ट और टॉपिक जो भी आपको लग रहा है कि पढ़ने हैं, अब तो सारे ही यहाँ पे टॉपिक हैं, तो आपको जनरल मेंटल एबिलिटी पढ़नी है या फिर जनरल अकाउंट्स प्रिंसिपल पढ़ना है, इंडस्ट्रियल रिलेशन पढ़ना है, लेबर लॉस पढ़ना है। अच्छा, जो लोग नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं आप लोग के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डायरेक्शन ये है कि आप लोग जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल के लिए परेशान ना हो, इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉस के लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो और सोशल सिक्योरिटी के लिए भी बिल्कुल परेशान ना हो। ये एग्ज़ाम ओपन फॉर ऑल है, इसमें आपको पीएचडी नहीं करनी है। क्वेश्चन भी पिछले साल के उठा के देखो, इतने सरल इतने बढ़िया क्वेश्चन आए हैं और इनसे आते भी क्वेश्चन काफ़ी हैं, ठीक। इन दोनों को मिला के सत्रह क्वेश्चन आए थे और गैप से जो है तेरह क्वेश्चन आए थे जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल से। इतने ईजी, मतलब फुल फॉर्म तक पूछी हुई थी जो एनसीईआरटी में डायरेक्टली दे रखी है, ठीक, फुल फॉर्म तक डायरेक्टली पूछी गई थी। और वही सब अकाउंट्स अकाउंट्स छोटा मोटा प्रिंसिपल वाली बात थी, हल्का हल्का अगर आपने एनसीईआरटी पर रखा तब भी कर लेंगे, और सोशल सिक्योरिटी। तो इसमें परेशान मत होना, ओपन फॉर ऑल है, ये स्पेसिफिक एक्सपर्टीज वाला पेपर नहीं है और यूपीएससी फोकस करेगा एनसीईआरटी पे। बाकी जो कोचिंग वाले लोग हैं वो सुन रहे हैं, प्लीज़ सुन लीजिए, अपनी स्ट्रेटजी में बदलाव कर लीजिए, कुछ आप लोगों को फायदा हो जाएगा, ठीक है। आपको जो है डेली यहाँ पे क्या था कि छः घंटे यहाँ पे आपको देने हैं टॉपिक जो जनरल स्टडीज़ वाले हैं, ये जनरल इंग्लिश और जनरल मेंटल एबिलिटी को छोड़कर जितने भी टॉपिक हैं सिलेबस में उनको छः घंटे दीजिए। और ये तो रोज़ एक घंटे करना ही करना है। जिनकी मैथ्स कमज़ोर है भैया वो हो सकता, वो चाहें तो डेढ़ घंटे कर लो, दो घंटे कर लो, लेकिन कर लो इसे। ये सॉलिड मार्क्स होते हैं, जनरल इंग्लिश भी सॉलिड मार्क्स होते हैं, इनको अच्छे से कर लेना। इसमें देखिए, इसमें यहाँ पे डिस्क्लेमर है, स्टार बना होता है ना जैसे, डिस्क्लेमर ये है कि you can change daily study plan अपनी आवश्यकता के अनुसार, लेकिन मिनिमम आवर जो मैंने बताया जुलाई तक छः घंटे और आठ घंटे उसके बाद तो पढ़ना ही पड़ेगा, ये बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है, ज़रूरी है। अब हम लोग आ गए अपने चौथे स्टडी कैसे करना है डिटेल में समझेंगे सिलेबस को। और प्रीवियस क्वेश्चन के लिए मैंने हालाँकि यहाँ पे बता दिए क्वेश्चन कैसे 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 आए थे, किस टॉपिक से आए थे, वो मैं आपको जो है आगे वीडियो में बता दूंगा। और वैसे भी जो हम लोग का पहला PAID GROUP चल रहा है उसमें जो टेस्ट होता है तो मैं उससे पहले ये बताता हूँ कि जैसे हिस्ट्री का हो रहा था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का, तो कैसे क्वेश्चन पूछे गए, आप लोग किस फोकस के हिसाब से, नहीं तो फिर क्या है ना, आप, आप बिल्कुल हैपहज़र्ड वे में चलते रहोगे, तब तो आपको डेजर्ट लगेगा, आपको पता नहीं है किस दिशा में जाना है, ठीक, या फिर कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है। हर जगह मिराज ही मिराज है, समझ रहे हो, उसको बोलते हैं ना छद्मावरण, ऐसा लगता है पानी है लेकिन आप जाओ वहाँ का होता ही नहीं कुछ, तो वैसा लगेगा। इसलिए यहाँ पे पूरा ही समझाया जाता है टेस्ट से पहले कि आपको यहाँ पे कैसे कैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हिसाब से कैसे कैसे पढ़ना है, कहाँ फोकस करना है, कहाँ पे आगे बढ़ना है तेज़ी से। तो देखिए पहला जो आपका जनरल इंग्लिश है उसमें अजीत सर कराएंगे, पूरा संपूर्ण स्टडी मटेरियल मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हिसाब से, पैटर्न के हिसाब से सारा मटेरियल मिलेगा। वीकली क्विज दो होंगे, आपको पहले बता दिया है, और टेस्ट भी पूरे सीरियसनेस से अटेम्प्ट करिए, जैसे मैंने आपको पहले ही बोल दिया है। The more sweat, the more you sweat in practice, the less you bleed in war. मतलब जितना ज़्यादा पसीना बहाओगे प्रैक्टिस में उतना ही कम खून बहेगा जब युद्ध होगा। और युद्ध की तारीख वारीख सब आपको पहले से पता है, लगे रहो बस, ठीक है। उसके बाद इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में आपको जो है अठारह सौ सत्तावन क्यों हुआ से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक ही पढ़ना है। कई लोग एंशिएंट एंशिएंट पढ़ रहे थे, मैं आपको बताऊँ, मतलब इतनी ज़्यादा, तभी मैंने देखिए पहले क्या चालू किया, सिलेबस, फिर टेस्ट सीरीज, फिर स्टडी कैसे क्या प्लान है डेली का। देखिए एक सीक्वेंस होता है हर चीज़ का, ये होता है ऑर्गेनाइज वे में, यही गाइडेंस है, ठीक। इसके बाद मैं आपको डिटेल में यहाँ पे बता रहा हूँ क्या क्या होगा, कैसे कैसे हम आपको देंगे। स्पेक्ट्रम का आपको पापा वीडियो यहाँ पे देखना है चैनल पर और अपने हमारे यूट्यूब के studyforcivilservices और स्पेक्ट्रम की पीडीएफ हिंदी इंग्लिश दोनों मिलेगी, समरी मिलेगी, कंपाइलेशन भी मिलेगा। टॉप साढ़े चार सौ पाँच सौ एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए भी दिए जाएंगे और इन एमसीक्यूज के वीडियो भी अवेलेबल है, मतलब बिल्कुल कंप्लीट यहाँ कंप्रहेंसिव तैयारी कराई जा रही है आप लोगों को। फिर उसके बाद हिस्ट्री कैसे पढ़ना है इसका स्टडी, क्योंकि कई लोग को जो है हिस्ट्री बहुत ही बोरिंग सब्जेक्ट लगता है, तो उसके लिए यहाँ पे foundational and basic building exercise करके है हमारा, ठीक, इनिशिएटिव है, उसमें हम बताते हैं कैसे क्या पढ़ना चाहिए आपको, कहाँ से जो है अपनी जड़ें मजबूत करनी चाहिए, क्योंकि ये पेपर है तो यूपीएससी का ही। और आप लोग को मैं हमेशा ये चीज़ बताता रहता हूँ, फैक्ट्स वाले पढ़ के रट्टू तोता लोग जो है जो, आ, नहीं कट ऑफ क्लियर कर सकते, क्योंकि कट ऑफ कौन क्लियर करता है, जो जिसको कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन आते होते हैं एग्जाम में, और जो कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन कर लेता है वही फैक्ट, वही जो है कट ऑफ क्लियर करता है। क्योंकि फैक्ट्स में क्या है, फैक्ट्स दस ऐसे होंगे जो आपको नहीं पता होंगे, मुझे पता होंगे, दस ऐसे होंगे जो मुझे पता होंगे आपको नहीं पता होंगे, तो वहां तो हो जाता है बैलेंस आउट। लेकिन कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन जो होते हैं जो लोग कर लेते हैं वही कट ऑफ को क्लियर करते हैं, आगे बढ़ते हैं, साक्षात्कार में जाते हैं, इंटरव्यू में जाते हैं, ठीक है। तो हिस्ट्री में क्या और डाउट तो सारे सारे आपको यहाँ पे किए जाएंगे, मैं भी हूँ और यहाँ पे अजीत सर भी करेंगे, ठीक।
हिस्ट्री से रिलेटेड। ठीक, इसके बाद हम आ गए अपने थर्ड पॉइंट पे, current event and development issues. अब इसके लिए तो स्टडी फॉर civil services से बेस्ट तो कुछ है ही नहीं। आपको बता दें करंट इवेंट यहाँ पे डेली भी दिया जा रहा है, मंथली भी दिया जा रहा है, समझते रहिएगा। ठीक, उसके बाद जो है हिंदी इंग्लिश दोनों भी दिया जा रहा है, ठीक है। और उसके बाद जो है डेडिकेटेड ईपीएफओ के लिए जैसे गवर्नमेंट स्कीम की जरूरत है तो वो सब भी यहाँ पे हम लोग एक्स्ट्रा आप लोग को देंगे, जो बिल्कुल स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट की जरूरत है, ठीक है ना। Current event and development issues में पूछ सकता है कुछ भी, ठीक। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये ईपीएफओ के लिए तो खाली पेंशन और इकोनॉमी से ही पूछे, यहाँ पे जो है आपका जैसे साइंस से रिलेटेड पूछ सकता है, हो सकता है एनवायरनमेंट से भी पूछ ले कुछ ना कुछ, कोरोना अभी चल रहा है इससे ही पूछ सकता है। अब सबको मालूम है कि अब यहाँ इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं, क्या कोरोना क्या है, वायरस है, ये भी ये भी पूछ सकता है कि कोरोना वायरस का नाम कोरोना क्यों पड़ा है, क्या मालूम है, आपने ध्यान दिया कभी? या फिर कोरोना जो है ये सन से रिलेटेड होता है तो सन में कोरोना क्या है? बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं। आप लोगों ने कभी सोचा है इस बारे में? पढ़ते समय, ये मैं खैर PAID GROUP में अपने बताता हूँ कि पढ़ते समय आप लोग को कोई चीज़ आपने पढ़ी फिर उससे क्वेश्चन रेज करो खुद से कि हाँ कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। चलिए यही सब चीज़ें वहाँ बताई जाएंगी। करंट इवेंट आपको जो है एक अक्टूबर से लेकर पंद्रह सितंबर तक पढ़ना चाहिए। चार अक्टूबर को अगर 2020 को पेपर होता है तो एक साल का करंट अफेयर पढ़ना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य हो जाता है। गवर्नमेंट स्कीम पे हम लोग ध्यान देंगे। पीडीएफ वीडियो करंटली मंथली और डेली आपको मिलेगा। इसके इसके बाद हम आ जाते हैं अपने चौथे पॉइंट पे जो है इंडियन पॉलिटी और इकोनॉमी। मेरे द्वारा यहाँ पे सारे डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। लक्ष्मीकांत की यूट्यूब पर प्लेलिस्ट पूरी दे रखी है। बाइलिंगुअल में आपको समरी कंपाइलेशन दोनों मिलेगा। इकोनॉमी का भी पापा वीडियो बन रहा है कि आंसर बना रहे हैं और टॉप एमसीक्यूज यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे। और उसके अलावा जितने भी डाउट्स होते हैं सब यहाँ क्लियर किए जाते हैं। जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल हो चाहे इंडस्ट्री रिलेशन हो, यहाँ पे सारे के सारे डाउट्स क्लियर किए जा रहे हैं। नोट्स आपको जो है कंसाइज और रेलेवेंट ही दिए जाएंगे पूरे पूरे, और वो भी बाइलिंगुअल में। इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी जो है पढ़नी पड़ेगी। इसमें भी जो सेकंड चैप्टर है, सुन लो बाकी लोग भी, सेकंड चैप्टर जो है फर्स्ट और सेकंड अगर बोला जाए, इन्हीं दोनों से पिछली बार तेरह क्वेश्चन आए थे। अगर ये दोनों चैप्टर किसी ने अच्छे से पढ़ रखे हैं तो मेरे ख्याल से इसमें से दस क्वेश्चन तो आराम से कर सकता था, सिर्फ और सिर्फ। अब लोग जो है पूरी पूरी टी एस ग्रेवाल पढ़ा रहे हैं, पता नहीं क्यों लोग को बेवकूफ़ बना के डरा के क्यों तुम लोग ये एडमिशन लेते हो भाई। जितना है उतना ही पढ़ाओ ना, कॉस्ट बेनिफिट देखो, बाकी जगह उनकी पॉजिटिव एनर्जी लगेगी, इफेक्टिविटी बढ़ेगी, लेकिन नहीं, लोग ऐसा नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उनको तो अपने धंधे चलाने। चलो, तो उसके बाद जो है आपका एमसीक्यू की प्रैक्टिस होगी डेली। मैंने जैसे पहले भी बताया कि दस क्वेश्चंस आपको जो है अब वीडियो सीरीज भी मिलेगी जिसमें कि आपको यहाँ पे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस भी कराई जाया करेगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन लेबर लॉज में भी पूरी रेलेवेंट एंड कंसाइज आपको बाइलिंगुअल मिलेगी। इस तरीके से नहीं मिलेगा कि पूरा पूरा लेबर इंडस्ट्री लेबर वाली मिनिस्ट्री पे गए और पूरी एक पीडीएफ डाउनलोड करके और कह दिया कि ये पढ़ो, ये ऐसे ऐसे होती है पढ़ाई एग्ज़ाम के लिए, ठीक? क्योंकि हम लोग कोई लेबर उसके लिए थोड़ा ना कर रहे हैं, मतलब स्पेसिफिक कोई नौकरी है क्या ये, जैसे बाकी होती है। यहाँ पे तो ओपन फॉर ऑल है, हमें EPFO के अंदर काम करना है, पेंशन इंश्योरेंस और सारी चीज़ें काम करना है, ठीक है। अभी ये क्वेश्चन पूछूंगा आप लोग को बताना होगा यहाँ पे। ऑल डाउट्स यहाँ पे क्लियरेंस चलेंगे, एमसीक्यू प्रैक्टिस कराई जाएगी। सातवें पे जहाँ पे आगे आपका साइंस, साइंस के लिए आकाश सर ही हैं, knowledge of computer application Akash sir, Ajit sir, और आपका इसमें समरी जो नोट्स की मिलेगी सिक्स टू ट्वेल्थ एनसीईआरटी वाली, बड़े पापा वीडियो देखने हैं और टॉप 600 एमसीक्यू साइंस के दिए गए हैं, उसको करना है। कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए एक पीडीएफ दे दी जाएगी, वही पर्याप्त है। पिछली बार पाँच क्वेश्चन आए थे, बहुत आसान थे क्वेश्चन, हार्डवेयर से एक्चुअली पूछता है और या फिर एप्लीकेशन से पूछता है, ठीक है। कंप्यूटर में एप्लीकेशन ध्यान देना, एक एक सिलेबस को ऐसे पढ़ा करो, पढ़ते समय तभी आपको दिमाग में रहेगा कि कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लिया तो वाह वाह सोने पर सुहागा हो गया, ठीक। General mental ability quantitative aptitude में complete PDF and video support मिलेगा। मंथ में दो क्विज तो होंगे जैसा पहले बताया गया है। डाउट क्लियरेंस आकाश और मैं करता रहूंगा यहाँ पर। Social security in India, social security क्या होती है समझो एक आसान भाषा में, मतलब कि जो है जो लोग जॉब कर रहे हैं या फिर जो है तो उनको सामाजिक, अब देखिए नॉर्मल टाइम में तो सबकी ज़िंदगी चलती रहती है, हर कोई जी लेता है, लेकिन जब कोई कंटिजेंसी आती, कोई आपदा आती, कोई विपदा आती, जैसे कि अभी आई हुई है कोरोना टाइप की, तो इस समय क्या है कि जो लोग गरीब हैं, जो लोग जो है नहीं उनके पास सेविंग्स ज़्यादा, तो उनके पास अगर सोशल सिक्योरिटी होगी किस फॉर्म में, पेंशन में, इंश्योरेंस में, ठीक, अनएम्प्लॉयमेंट भत्ते में, ठीक है, आपका हेल्थ कवर में, ठीक, ये सब नहीं होगा तो वो लोग नहीं जी सकते मेरे भाई। आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर देना है कि टोटलाइजेशन एग्रीमेंट क्या होता है। टोटलाइजेशन एग्रीमेंट क्या होता है, जो हम लोग के ग्रुप में ऑलरेडी जुड़ चुके हैं तीस पैंतीस लोग, वो लोग और जो है बाकी जो यूट्यूब पे देख रहे हैं आप लोग सब लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा टोटलाइजेशन एग्रीमेंट, क्योंकि ये क्वेश्चन इस साल आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे मैंने आप लोग को बताया है टोटलाइजेशन एग्रीमेंट, प्लीज बताना। ईपीएफओ के इनिशिएटिव, पेंशन, इंश्योरेंस, ये सारी की बातें और गवर्नमेंट स्कीम पर फोकस रहेगा। तो इस तरीके से पूरा जो है आपका जो है चलेगा चार अक्टूबर तक दो हज़ार बीस तक ईपीएफओ का एग्जामिनेशन, ठीक है। आप लोग जो है हमारा ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, पंद्रह मई से स्टार्ट हो गया है, सारा शेड्यूल सब कुछ बता दिया गया है, ठीक। ऑल द वेरी बेस्ट है। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है तो कमेंट, लाइक एंड शेयर जरूर करिए, किसी किसी ना एक उसमें शेयर जो करना हो। सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री है यूट्यूब पर, आप लोग जो है इसको जरूर ज्वाइन करिए, ठीक, कोई दिक्कत नहीं होगी। खूब पढ़िए, खूब पढ़िए, लगातार लगे रहिए अपनी सिलेक्शन के लिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।